ओम नमो भगवते वासुदेवाय। श्रीमद् bhagwat mahatmy अथ प्रथमोऽध्यायः। परीक्षित और वज्रनाभ का समागम। शांडिल्य मुनि के मुख से भगवान की लीला के रहस्य और ब्रजभूमि के महत्व का वर्णन। व्यास उवाच। श्री सच्चिदानंद घन स्वरूपिणे कृष्णाय चानंत सुखाभिवर्षिणे विश्वोद्भवस्थान निरोध हेतवे नुमो वयम भक्तिरसाप्तये निशम। महर्षि व्यास कहते हैं, जिनका स्वरूप है सच्चिदानंद घन, जो अपने सौंदर्य और माधुर्य आदि गुणों से सबका मन अपनी ओर आकर्षित कर लेते हैं और सदा सर्वदा अनंत सुख की वर्षा करते रहते हैं, जिनकी ही शक्ति से इस विश्व की उत्पत्ति, स्थिति और प्रलय होते हैं, उन भगवान श्री कृष्ण को हम भक्ति रस का आस्वादन करने के लिए नित्य निरंतर प्रणाम करते हैं। नैमिषे सूतमासीनमभिवाद्य महामतिम कथामृतरसास्वाद कुशला ऋषियो ब्रुवन्। नैमिषारण्य क्षेत्र में श्री सूत जी स्वस्थ चित्त से अपने आसन पर बैठे हुए थे। उस समय भगवान की अमृतमयी लीला कथा के रसिक उसके रसास्वादन में अत्यंत कुशल शौनक आदि ऋषियों ने सूत जी को प्रणाम करके उनसे यह प्रश्न किया। ऋषय ऊचुः वज्रं श्रीमाथुरे देशे स्वपौत्रं हस्तिनापुरे अभिषिच्य गते राज्ञी तौ कथं किं च चक्रतुः। ऋषियों ने कहा, ऋषियों ने पूछा, सूत जी, धर्मराज युधिष्ठिर जब श्री मथुरा मंडल में अनिरुद्ध नंदन वज्र का और हस्तिनापुर में अपने पौत्र परीक्षित का राज्याभिषेक करके हिमालय पर चले गए, तब राजा वज्र और परीक्षित ने कैसे कैसे कौन कौन सा कार्य किया। सूत उवाच। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। सूत जी ने कहा, भगवान नारायण, नरोत्तम नर, देवी सरस्वती और महर्षि व्यास को नमस्कार करके शुद्ध चित्त होकर भगवत तत्व को प्रकाशित करने वाले इतिहास पुराण रूप जय का उच्चारण करना चाहिए। महापथम गते राज्ञी परीक्षित पृथ्वीपतिः जगाम मथुरां विप्रा वज्रनाभ दिदृक्षया। शौनकादि ऋषियों, जब धर्मराज युधिष्ठिर आदि पांडव गण स्वर्गारोहण के लिए हिमालय चले गए, तब सम्राट परीक्षित एक दिन मथुरा गए। उनकी इस यात्रा का उद्देश्य इतना ही था कि वहां चलकर वज्रनाभ से मिल आए।
पितृव्यमागतं ज्ञात्वा वज्रः प्रेम परिप्लुतः अभिगम्याभिवाद्याथो निनाय निज मंदिरम। जब वज्रनाभ को यह समाचार मालूम हुआ कि मेरे पिता तुल्य परीक्षित मुझसे मिलने के लिए आ रहे हैं, तब उनका हृदय प्रेम से भर गया। उन्होंने नगर से आगे बढ़कर उनकी अगवानी की, चरणों में प्रणाम किया और बड़े प्रेम से उन्हें अपने महल में ले आए। परिष्वज्य सतम वीरः कृष्णैकगतमानसः रोहिण्याद्या हरे पत्नीर्ववंदा यतनागतः। वीर परीक्षित भगवान श्री कृष्ण के परम प्रेमी भक्त थे। उनका मन नित्य निरंतर आनंद घन श्री कृष्ण चंद्र में ही रमता रहता था। उन्होंने भगवान श्री कृष्ण के प्रपौत्र वज्रनाभ का बड़े प्रेम से आलिंगन किया। इसके बाद अंतःपुर में जाकर भगवान श्री कृष्ण को रोहिणी आदि पत्नियों को नमस्कार किया। ताभि सम्मानितोत्यर्थ परीक्षित पृथ्वीपति विश्रांतः सुखमासीनो वज्रनाभमुवाच। रोहिणी आदि श्री कृष्ण पत्नियों ने भी सम्राट परीक्षित का अत्यंत सम्मान किया। वे विश्राम करके जब आराम से बैठ गए, तब उन्होंने वज्रनाभ से यह बात कही। परीक्षित उवाच तात त्वत्पितृभिर्नूनमस्मत्पितृपितामहा उद्धृता भूरि दुःखौघादहं च परिरक्षितः। राजा परीक्षित ने कहा, हे तात, तुम्हारे पिता और पितामहों ने मेरे पिता पितामह को बड़े बड़े संकटों से बचाया है। मेरी रक्षा भी उन्होंने ही की है। ना पारयाम्यहं तात साधु कृत्वोपकारतः त्वामत्तः प्रार्थयाम्यंग सुखम राज्येनुयुज्यताम। प्रिय वज्रनाभ, यदि मैं उनके उपकारों का बदला चुकाना चाहूँ तो किसी प्रकार नहीं चुका सकता। इसीलिए मैं तुमसे प्रार्थना करता हूँ कि तुम सुखपूर्वक अपने राजकाज में लगे रहो। कोष सैन्यादिजा चिंता तथा रेद मनादिजा मनागपी न कार्याते सुसेव्याः किंतु मातरः। तुम्हें अपने खजाने की, सेना की तथा शत्रुओं को दबाने आदि की तनिक भी चिंता न करनी चाहिए। तुम्हारे लिए कोई कर्तव्य है तो केवल एक ही, वह यह कि तुम्हें अपनी इन माताओं की खूब प्रेम से भली भांति सेवा करते रहना चाहिए। निवेद्य मयि कर्तव्यं सर्वाधि परिवर्जनम श्रुत्वैतत् परमप्रीतो वज्रस्तं प्रत्युवाच।
यदि कभी तुम्हारे ऊपर कोई आपत्ति विपत्ति आए अथवा किसी कारणवश तुम्हारे हृदय में अधिक क्लेश का अनुभव हो तो मुझसे बताकर निश्चिंत हो जाना, मैं तुम्हारी सारी चिंताएँ दूर कर दूँगा। सम्राट परीक्षित की यह बात सुनकर वज्रनाभ को बड़ी प्रसन्नता हुई। उन्होंने उन्होंने राजा परीक्षित से कहा, वज्रनाभ उवाच, राजन्ननुचितमेतत्ते यदस्मासु प्रभासते। त्वत्पित्रोपकृतश्चाहं धनुर्विद्या प्रदानतः। वज्रनाभ ने कहा, महाराज, आप मुझसे जो कुछ कह रहे हैं वह सर्वथा आपके अनुरूप है। आपके पिता ने भी मुझे धनुर्वेद की शिक्षा देकर मेरा महान उपकार किया है, इसलिए मुझे किसी बात की तनिक भी चिंता नहीं है, क्योंकि उनकी कृपा से मैं क्षत्रियोचित शूरवीरता से भली भांति संपन्न हूँ। मुझे केवल एक बात की बहुत बड़ी चिंता है, आप उसके संबंध में कुछ विचार कीजिए। तस्मान्नाल्पापि मे चिंता छात्रं दृढ़मुपेयुषः। किन्त्वे का परमा चिंता तत्र किंचिदविचार्यताम। यद्यपि मैं मथुरा मंडल के राज्य पर अभिषिक्त हूँ, तथापि मैं यहाँ निर्जन वन में ही रहता हूँ। इस बात का मुझे कुछ भी पता नहीं है कि यहाँ की प्रजा कहाँ चली गई, क्योंकि राज्य का सुख तो तभी है जब प्रजा रहे। माथुरे त्वभिषिक्तोऽपि स्थितोऽहं निर्जने वने, क्वा गता वै प्रजा तैत्या यत्र राज्यं प्ररोचते। यद्यपि मैं मथुरा मंडल के राज्य पर अभिषिक्त हूँ, तथापि मैं यहाँ निर्जन वन में ही रहता हूँ। इस बात का मुझे कुछ भी पता नहीं है कि यहाँ की प्रजा कहाँ चली गई, क्योंकि राज्य का सुख तो तभी है जब प्रजा रहे। इत्युक्तो विष्णुरातस्तु नंदादीनां पुरोहितं शाण्डिल्य माजुहावासु वज्र संदेह नुत्तये। जब वज्रनाभ ने परीक्षित से यह बात कही, तब उन्होंने वज्रनाभ का संदेह मिटाने के लिए महर्षि शांडिल्य को बुलवाया। वे ही महर्षि शांडिल्य का पहले नंद आदि गोपों के पुरोहित थे। अथोटजं विहायासु शाण्डिल्य समुपागतः पूजितो वज्रनामे नाभेन निषसादासनोत्तमे। परीक्षित का संदेश पाते ही महर्षि शांडिल्य अपनी कुटी छोड़कर वहां आ पहुंचे। वज्रनाभ ने विधि पूर्वक उनका स्वागत सत्कार किया और वे एक ऊंचे आसन पर विराजमान हुए।
उपोद्घातं विष्णुरातश्चकारासु ततस्तसौ उवाच परमप्रीतस्तावुभौ परिसान्त्वयन्। राजा परीक्षित ने वज्रनाभ की बात उन्हें कह सुनाई। इसके बाद महर्षि शांडिल्य बड़ी प्रसन्नता से उनको सांत्वना देते हुए कहने लगे। शांडिल्य उवाच शृणुतम दत्तचित्तौ मे रहस्यं ब्रजभूमिजं ब्रजनम व्याप्तिरित्युक्त्वा व्यापनाद् ब्रज उच्यते। शांडिल्य जी ने कहा, प्रिय परीक्षित और वज्रनाभ, मैं तुम लोगों से ब्रजभूमि का रहस्य बतलाता हूँ, तुम दत्त चित्त होकर सुनो। ब्रज शब्द का अर्थ है व्याप्ति। इस वृद्ध वचन के अनुसार व्यापक होने के कारण ही इस भूमि का नाम ब्रज पड़ा है। गुणातीतं परम ब्रह्म व्यापकं ब्रज उच्यते, सदानंदम परम ज्योतिर्मुक्तानां पदमव्ययम। सत्व रज तम इन तीनों गुणों से अतीत जो परब्रह्म है वही व्यापक है, इसलिए उसे ब्रज कहते हैं। वह सदानंद स्वरूप परम ज्योतिर्मय और अविनाशी है। जीवन मुक्त पुरुष उसी में स्थित रहते हैं। तस्मिन् नंदात्मजः कृष्ण सदानंदांग विग्रह आत्मरामाश्चाप्तकाम प्रेमाक्तैरनुभूयते। इस परब्रह्म ब्रजधाम में नंद नंदन भगवान श्री कृष्ण का निवास है। उनका एक एक अंग सच्चिदानंद स्वरूप है। वे आत्माराम और आप्त काम हैं। प्रेम रस में डूबे हुए रसिक जन ही उनका अनुभव करते हैं। आत्मा तु राधिका तस्य तयैव रमणादसौ आत्मा रामतया प्राज्ञै प्रोच्यते गूढ़वेदिभिः। भगवान श्री कृष्ण की आत्मा है राधिका, उन उनसे रमण करने के कारण ही रहस्य रस के मर्मज्ञ ज्ञानी पुरुष उन्हें आत्मा राम कहते हैं। कामास्तु वांछितास्तस्य गावो गोपाश्च गोपिका नित्या सर्वे विहाराद्या आप्त कामस्ततस्त्वयम्। काम शब्द का अर्थ है कामना, अभिलाषा। ब्रज में भगवान श्री कृष्ण के वांछित पदार्थ हैं गौएं, ग्वाल बाल, गोपियां और उनके साथ लीला विहार आदि। वे सब के सब यहाँ नित्य प्राप्त हैं। इसी से श्री कृष्ण को आप्त काम कहा गया है।
रहस्यं त्विदमेतस्य प्रकृते परमुच्यते, प्रकृत्या खेलतस्तस्य लीलान्यैरनुभूयते। भगवान श्री कृष्ण की यह रहस्य लीला प्रकृति से परे है। वे जिस समय प्रकृति के साथ खेलने लगते हैं, उस समय दूसरे लोग भी उनकी लीला का अनुभव करते हैं। सर्गस्थित्यप्यया यत्र रजसत्त्वतमो गुणैः लीलैवं तु विधा तस्य वास्तवी व्यावहारिकी। प्रकृति के साथ होने वाली लीला में ही रजोगुण, सत्वगुण और तमोगुण के द्वारा सृष्टि, स्थिति और प्रलय की प्रतीति होती है। इस प्रकार यह निश्चय होता है कि भगवान की लीला दो प्रकार की है, एक वास्तविक और दूसरी व्यवहार की। वास्तविक तत्स्वसंवेद्या जीवानां व्यवहारिकी आद्यां बिना द्वितीया ना द्वितीया नाद्यगा क्वचित। वास्तविक लीला स्वसंवेद्य है, उसे स्वयं भगवान और उनके रसिक भक्तजन ही जानते हैं। जीवों के सामने जो लीला होती है वह वह व्यवहार की लीला है। वास्तविक लीला के बिना व्यवहार की लीला नहीं हो सकती, परंतु व्यवहार की लीला का वास्तविक लीला के राज्य में कभी प्रवेश नहीं हो सकता। युवयोगो युवयोर्गोचरेयं तु तल्लीला व्यावहारिकी यत्र भूरादयो लोका भुवि माथुरमंडलम। तुम दोनों भगवान की जिस लीला को देख रहे हो, यह व्यवहार की लीला है। यह पृथ्वी और स्वर्ग आदि लोक इसी लीला के अंतर्गत हैं। इसी पृथ्वी पर यह मथुरा मंडल है। अत्रैव ब्रजभूमि सा यत्र तत्त्वं सुगोपितं भासते प्रेम पूर्णानां कदाचिदपि सर्वतः। कभी यही सब यही वह ब्रजभूमि है जिसमें भगवान की वह वास्तविक रहस्य लीला गुप्त रूप से होती रहती है। वह कभी कभी प्रेमपूर्ण हृदय हृदय वाले रसिक भक्तों को सब ओर दिखने लगती है। अत्रैव ब्रजभूमि सा यत्र सत्वं सुगोपितं भासते प्रेमपूर्णानां कदाचिदपि सर्वतः। यही वह ब्रजभूमि है जिसमें भगवान की वह वास्तविक रहस्य लीला गुप्त रूप से होती रहती है। वह कभी कभी प्रेमपूर्ण हृदय वाले रसिक भक्तों को सब ओर दिखने लगती है। कदाचिद द्वापरास्यांते रहो लीलाधिकारिण समवेता यदात्र स्युर्यथेदानीं तदा हरि।
कभी अट्ठाईसवें द्वापर के अंत में जब भगवान की रहस्य लीला के अधिकारी भक्तजन यहाँ एकत्र होते हैं, जैसा कि इस समय भी कुछ काल पहले हुए थे, उस समय भगवान अपने अंतरंग प्रेमियों के साथ अवतार लेते हैं। उनके अवतार का यह प्रयोजन होता है कि रहस्य लीला के अधिकारी भक्तजन भी अंत अंतरंग परिकरों के साथ सम्मिलित होकर लीला रस का आस्वादन कर सकें। इस प्रकार जब भगवान अवतार ग्रहण करते हैं, उस समय भगवान के अभिमत प्रेमी देवता और ऋषि यदि आदि भी सब ओर अवतार लेते हैं। समय स्वैः सहावतरते स्वेषु समावेशार्थ वीप्सिता तदा देवादयोप्यन्येऽवतरन्ति समन्वतः। सर्वेषां वाञ्छितं कृत्वा हरिरन्तर्हितो भवत्। तेनात्र त्रिविधा लोका स्थिता पूर्व न संशयः। अभी अभी तो जो अवतार हुआ था, उसमें भगवान अपने सभी प्रेमियों की अभिलाषाएँ पूर्ण करके अब अंतर्धान हो चुके हैं। इससे यह निश्चय हुआ कि यहाँ पहले तीन प्रकार के भक्तजन उपस्थित थे, इसमें संदेह नहीं है। नित्यास्तल्लिप्सवश्चैव देवाद्याश्चेति भेदतः। देवाद्यास्तेषु कृष्णेन द्वारिकां प्रापिता पुरा। उन तीनों में प्रथम तो उनकी श्रेणी है जो भगवान के नित्य अंतरंग पार्षद हैं, जिनका भगवान से कभी वियोग होता ही नहीं। दूसरे वे हैं जो एकमात्र भगवान को पाने की इच्छा रखते हैं, उनकी अंतरंग लीला में अपना प्रवेश चाहते हैं। तीसरी श्रेणी में देवता आदि हैं। इनमें से जो देवता आदि के अंश से अवतीर्ण हुए थे, उन्हें भगवान ने ब्रजभूमि से हटाकर पहले ही द्वारका पहुँचा दिया था। पुनः पुनर्मौसलमार्गेण स्वाधिकारेषु चापिताः तल्लिप्युश्च सदा कृष्ण प्रेमानंदैकरूपिणः। फिर भगवान ने ब्राह्मण के साप से उत्पन्न मूसल को निमित्त बनाकर यदुकुल में अवतीर्ण देवताओं को स्वर्ग में भेज दिया और पुनः अपने अपने अधिकार पर स्थापित कर दिया तथा जिन्हें एकमात्र भगवान को ही पाने की इच्छा थी, उन्हें प्रेमानंद स्वरूप भगवान उन्हें बनाकर भगवान श्री कृष्ण ने सदा के लिए अपने नित्य अंतरंग पार्षदों में सम्मिलित कर लिया। जो नित्य पार्षद हैं, वे यद्यपि यहाँ गुप्त रूप में होने की, होने वाली नित्य लीला में सदा ही रहते हैं, परंतु जो उनके दर्शन के अधिकारी नहीं हैं, ऐसे पुरुषों के लिए वे भी अदृश्य हो गए हैं।
व्यवहारिक लीलास्थास्तत्र यन्नाधिकारिणः पश्यन्त्यत्र गतास्तस्मान्निर्जन्यत्वं समन्ततः। जो लोग व्यवहारिक लीला में स्थित हैं, वे नित्य लीला का दर्शन पाने के अधिकारी नहीं हैं, इसलिए यहाँ आने वालों को सब ओर निर्जन वन सूना ही सूना दिखाई देता है, क्योंकि वे वास्तविक लीला में स्थित भक्तजनों को देख नहीं सकते। तस्मात् चिंता न ते कार्या वज्रनाभ मदाज्ञया। वासयात्र बहून् ग्रामान् संसिद्धिस्ते भविष्यति। इसलिए वज्रनाभ, तुम्हें तनिक भी चिंता न करनी चाहिए। तुम मेरी आज्ञा से यहाँ बहुत से गांव बसाओ, इससे निश्चय ही तुम्हारे मनोरथों की सिद्धि होगी। कृष्ण लीलानुसारेण कृत्वा नामानि सर्वतः त्वया वासयता ग्रामान् संसेव्या भूरियं परा। भगवान श्री कृष्ण ने जहाँ जैसी लीला की है, उसके अनुसार उस स्थान का नाम रखकर तुम अपने अनेकों गांव बसाओ और इस प्रकार दिव्य ब्रज भूमि का भली भांति सेवन करते रहो। गोवर्धने दीर्घपुरे मथुरायां महावने नंदिग्रामे बृहत्सानौ कार्याराज्यास्थितिस्त्वया। गोवर्धन, दीर्घपुर, डीग, मथुरा, महावन, गोकुल, नंदीग्राम, नंदगांव और बृहत सानु, बरसाना आदि में तुम्हें अपने लिए छावनी बनवानी चाहिए। नंद्यद्रोणी कुंडादि कुंजान संसेवतस्तव राज्ये प्रजा सुसस्वपन्नास्त्वं चाप्रीतो भविष्यसि। सच्चिदानंद भूरेशा त्वया सेव्या प्रयत्नतः। उन उन स्थानों में रहकर भगवान की लीला के स्थल, नदी, पर्वत, घाटी, सरोवर और कुंड तथा कुंज वन आदि का सेवन करते रहना चाहिए। ऐसा करने से तुम्हारे राज्य में प्रजा बहुत ही संपन्न होगी और तुम भी अत्यंत प्रसन्न रहोगे। यह ब्रजभूमि सच्चिदानंदमयी है, अतः तुम्हें प्रयत्नपूर्वक इस भूमि का सेवन करना चाहिए। मैं आशीर्वाद आशीर्वाद देता हूँ, मेरी कृपा से भगवान की लीला के जितने भी स्थल हैं सबकी तुम्हें ठीक ठीक पहचान हो जाएगी। वज्र संसेवनादस्य उद्धवस्त्वां मिलिष्यति ततो रहस्यमेतस्मात् प्राप्स्यसि त्वं समात्रकः। वज्रनाभ, इस ब्रजभूमि का सेवन करते रहने से तुम्हें किसी दिन उद्धव जी मिल जाएंगे, फिर तो अपनी माताओं सहित तुम उन्हीं से इस भूमि का तथा भगवान की लीला का रहस्य भी जान लोगे। एवं उक्त्वा तु शाण्डिल्यो गतः कृष्णमनुस्मरन् विष्णुरातोऽथ वज्रश्च परां पतुः। मुनिवर शांडिल्य जी उन दोनों की इस प्रकार समझा बुझाकर भगवान श्री कृष्ण का स्मरण करते हुए अपने आश्रम पर चले गए। उनकी बातें सुनकर राजा परीक्षित और वज्रनाभ दोनों ही बहुत प्रसन्न हुए। इति श्री स्कंदे महापुराण एकाशीति साहस्त्यां संहितायां द्वितीये वैष्णव खंडे श्रीमद् bhagwat mahatmy शांडिल्योपदिष्ट ब्रजभूमि महात्म्य वर्णनम नाम प्रथमोत्सवः।